नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है मध्य प्रदेश से। जानकारी दे दें कि मध्य प्रदेश में shivraj singh chauhan को लेकर एक बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। दरअसल पार्टी आला कमान ने shivraj singh chauhan के लोकसभा चुनाव लड़ने पर अब ऐलान कर दिया है। बता दें कि एमपी की विदिशा सीट से shivraj singh chauhan चुनाव लड़ने वाले हैं। ऐसे में shivraj singh chauhan के समर्थकों के बीच खुशी की लहर दौड़ गई है। दरअसल आपको बता दें कि पिछले साल हुए पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद shivraj singh chauhan को मुख्यमंत्री नहीं बनाने से प्रदेश की जनता नाखुश नजर आ रही थी और लगातार भारतीय जनता पार्टी सवालों के घेरे में आती हुई देखी जा रही थी। लेकिन अब shivraj singh chauhan को लोकसभा चुनाव में उतारने के फैसले के बाद पार्टी एक बार फिर से जनता के बीच अपनी छवि को बेहतर बनाती हुई नजर आ रही है। shivraj singh chauhan एमपी की हॉट सीट मानी जाने वाली विदिशा सीट से चुनावी मैदान में उतर सकते हैं। बता दें कि इससे पहले shivraj singh chauhan के छिंदवाड़ा सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने के कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन अब माना जा रहा है कि shivraj singh chauhan विदिशा सीट से चुनाव लड़ने वाले हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि jyotiraditya scindia के लिए भी दो सीटों को लेकर लगातार चर्चा हो रही है। माना जा रहा है कि scindia को पार्टी ग्वालियर या फिर गुना सीट से चुनावी मैदान में आगे कर सकती है, लेकिन shivraj singh chauhan विदिशा सीट से चुनाव लड़ेंगे, ये अब कंफर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। बता दें कि पार्टी के इस फैसले के बाद shivraj singh chauhan की तरफ से हालांकि अभी तक कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है, लेकिन माना जा रहा है कि shivraj singh chauhan को लोकसभा चुनाव में उतारने के फैसले के बाद अब पार्टी की छवि एक बार फिर से मजबूत होती हुई नजर आ रही है और माना जा रहा है कि नाराज महिला वोटर्स एक बार फिर से पार्टी के पक्ष में वोट देती हुई नजर आ सकती हैं। दरअसल जब shivraj singh chauhan को प्रदेश का मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया तो देखने के लिए मिला कि महिला वोटर्स bjp से खासा नाराज नजर आई और लगातार मांग की जाने लगी कि shivraj singh chauhan को ही मुख्यमंत्री बनाया जाए। अब देखना होगा कि इस पूरे मामले में पार्टी का अगला कदम क्या रहता है, आखिरकार और कौन से नामों पर पार्टी मोहर लगाती हुई नजर आएगी। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।